एटीन देखो यहाँ पे, इसका लिमिट निकालना है, limit x tends to zero, ऊपर देखो three sine x minus sine three x का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, फोर साइन क्यूब एक्स। आपको पता है ना, मैंने पढ़ाया हुआ कि sine three x equal to होता है, sine three x equal to होता है थ्री साइन एक्स माइनस में फोर साइन क्यूब एक्स, ये होता है ना, तो ये इधर जाएगा तो इधर जाके माइनस का ही ना हो जाएगा, देख लो four sine cube x equal to three sine x minus में साइन थ्री एक्स, तो इसीलिए इसकी जगह पे फोर साइन क्यूब एक्स ले लिए। यहाँ देखो फॉर्मूला लगाएँगे cos C minus cos D का नीचे, तो आपको फॉर्मूला बताया ना two sine C plus D by two और sine D minus C by two, ये बताए हुए ना, तो यहाँ से हो जाएगा एक्स इंटू में two sine two x plus six, two x plus four x by two, two x plus four x by two और फिर sine four x minus two x by यानी कि d minus C by two हो जाएगा। चलिए इसको इससे काट देते हैं दो बार में। देखो इसके बाद limit x tends to zero sine cube x और बाई में यहाँ पे देखो एक्स साइन यहाँ कितना हो जाएगा, जोड़ोगे तो आपका सिक्स एक्स, सिक्स एक्स में टू से भाग होगा तो थ्री एक्स, यहाँ घटाओगे तो टू एक्स और टू से भाग होगा तो एक्स आ जाएगा, यानी कि साइन एक्स। ठीक है, एक काम करते हैं, अब लिखेंगे अंश तथा हर में, अंश तथा हर में एक्स स्क्वायर से भाग देंगे, एक्स स्क्वायर से भाग देने पर, चलिए एक्स स्क्वायर से भाग देते हैं, limit x tends to zero sine cube x और बाई में एक्स स्क्वायर, और फिर इधर देखो बाई में x into sine three x into में साइन एक्स और फिर यहाँ पे आपका एक्स स्क्वायर, या एक्स इसके साथ ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। चलिए limit x tends to zero sine cube x और बाई में हो जाएगा एक्स का क्यूब क्योंकि ये चला जाएगा इसके साथ, और फिर इसके डिनोमिनेटर में है साइन थ्री एक्स और एक्स डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, एक एक्स इसके साथ, फिर इंटू में साइन एक्स और फिर इसके भी साथ एक्स दे देते हैं। चलिए लिमिट को अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, limit x tends to zero sine x by x का होल क्यूब और नीचे limit x tends to zero, x tends to zero, कुछ छूट रहा है क्या यार, कोई कांस्टेंट या कुछ छूट रहा है, हाँ शुरू में छूटा है कौन सा, ये देखिए टू जो है इसको बाहर लगा देना चाहिए था हमें, टू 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 सब जगह टू है, टू बाहर लगाओ, टू बाहर लगाओ। चलो अब देखो यहाँ पे, तो यहाँ हो जाएगा साइन थ्री एक्स और बाई में एक्स, तो तीन से भाग और तीन से गुना होगा ताकि ये सेम हो जाए, और फिर इंटू में limit x tends to zero sine x by x. चलो ध्यान से देखो, ये देखो टू, यहाँ पे इसका वन का क्यूब और नीचे one into three into one, तो सारे तो वन वन है हट जाएंगे, टू और थ्री बच जाएगा, two by three, two by three यहाँ से इसका लिमिट निकल गया है ना। Question number nine.